अमरनाथ में बादल फटने से हुआ बड़ा हादसा। गुफा के पास 10 से 15 हजार श्रद्धालु थे मौजूद। दर्जन भर से ज्यादा लोगों की गई जानें, लगभग 45 लोग लापता। rescue ऑपरेशन जारी, श्रद्धालुओं के राहत की तैयारी। देखिए The news15 की खास रिपोर्ट। नमस्कार, स्वागत है आपका The news15 में और मैं हूं आपके साथ स्वाति तिवारी। अमरनाथ में शुक्रवार देर रात बादल फटने से हुआ बड़ा हादसा। बादल फटने के समय गुफा के पास 10 से 15 हजार श्रद्धालु मौजूद थे। यात्रा की स्थिति गंभीर होने के बाद पवित्र मंदिर के आसपास के क्षेत्र में दर्जन भर से ज्यादा लोगों की मौत हो गई है। लगभग 45 लोग अभी भी लापता हैं। तीर्थ यात्रा की स्थिति को सामान्य होने तक स्थगित कर दिया गया है। वहीं सेना ने शनिवार सुबह ही रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया था, जिन्होंने 6 लोगों को एयरलिफ्ट किया और उधर दूसरी तरफ माउंटेन रेस्क्यू टीम लापता लोगों की तलाश में जुट गई है। बादल फटने के कारण पहाड़ों से आए तेज बहाव वाले पानी के साथ श्रद्धालुओं के लिए लगाए गए करीब 25 टेंट और 2 से 3 लंगर बह गए। वहीं बारिश भी इतनी भीषण रही कि पूरा इलाका पानी से तरबतर हो गया और कई लोग इसकी चपेट में आ गए। कई श्रद्धालु अभी तक लापता हैं और उनके तेज बहाव में बहने की आशंका लगाई जा रही है।
साथ ही आपको जानकारी के लिए बता दें कि 30 जून की सुबह से ही भोले के भक्तों की यात्रा बालटाल और पहलगाम से शुरू हो गई थी और पहले जत्थे में 4890 श्रद्धालु दर्शन के लिए निकले थे। यात्रा के दौरान सुरक्षा के बेहद कड़े इंतजाम थे, जिसके चलते हर 5 कदम पर पुलिस का एक जवान तैनात था। वहीं श्रद्धालुओं के लिए खास इंतजाम किए गए थे, जिसमें लंगर समितियां सबसे प्रमुख इंतजाम था और इन सेवा भाव से मुफ्त में खाना परोस रहे लंगरों में व्यवस्थाएं किसी लग्जरी होटल से कम नहीं हैं। ये सभी लंगर हर रोज 1 लाख लोगों का भोजन बना रहे थे। श्रद्धालुओं, सुरक्षा बलों के जवानों के साथ प्रशासन के कर्मचारी भी इन लंगरों में ही भोजन करते हैं और इसी तरह ये यात्रा मार्ग देश के सबसे बड़े सामूहिक किचन में तब्दील हो जाता है।
लेकिन दुर्भाग्यवश बादल फटने जैसा बड़ा हादसा हुआ, जिसके चलते गुफा में कुछ लंगर और तंबू अचानक बाढ़ की चपेट में आ गए। पुलिस, एनडीआरएफ और एसएस द्वारा बचाव अभियान जारी है। घायलों को इलाज के लिए एयरलिफ्ट किया जा रहा है। अधिकारी की जानकारी के अनुसार बारिश रुकने के बाद नाले में पानी का बहाव सामान्य हो गया है। वहीं कुछ लोगों की हताहत होने की आशंका है और बचाव दल लगातार लोगों को बचाने का प्रयत्न कर रहा है।
साथ ही आपको बता दें कि पवित्र गुफा के पास जब बादल फटने से बाढ़ आई तो श्रद्धालुओं के लिए बने बेस कैंप उसकी सीधी चपेट में आ गए। वहीं गुफा के पास से एक नाला निकलता है जिससे बरसात का पानी बहकर निकलता है, लेकिन बादल फटने के साथ ही ये नाला भी बेहद खतरनाक हो गया और ऊपर से बहकर आने वाला पानी अपने साथ बड़ी संख्या में पत्थर लेकर नीचे बहने लगा, जिससे अमरनाथ की पवित्र गुफा से सेन मार्ग के बालटाल आधार शिविर तक पहुंचने में सफल रहे तीर्थयात्रियों का अनुभव बेहद दर्दनाक रहा।
वहीं आश्चर्यजनक बात यह भी है कि भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी ने शुक्रवार को कहा कि दक्षिण कश्मीर में अमरनाथ गुफा मंदिर के पास मौतें और हानि अत्यधिक स्थानीय बारिश की घटना के कारण हुई है और न कि बादल फटने के कारण, क्योंकि आईएमडी के अनुसार एक बारिश की घटना को बादल फटने के रूप में तब माना जाता है जब मौसम स्टेशन एक घंटे में 100 मिलीमीटर की बारिश का रिकॉर्ड दर्ज करता है। लेकिन मंदिर में शुक्रवार को शाम साढ़े चार बजे से शाम साढ़े छह बजे के बीच 31 मिलीमीटर की ही बारिश दर्ज की गई, जो बादल फटने की श्रेणी में आने के लिहाज से काफी कम है।
प्रधानमंत्री मोदी ने भी अमरनाथ हादसे पर ट्वीट कर शोक जताया है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा कि मैं अमरनाथ गुफा के पास बादल फटने से व्यथित हूं। मैं हादसे में मारे गए लोगों के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूं। मैंने मनोज सिन्हा जी से स्थिति का जायजा लिया है। प्रभावितों को हर संभव मदद दी जा रही है।
तो पूरी रात रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रहा और मलबे में दबे यात्रियों के लिए ट्रेन डॉग स्क्वाड भी लगाया गया है और साथ ही रेस्क्यू अभियान में हेलीकॉप्टर भी लगे हुए हैं। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही। ऐसी ही और नई खबरों की जानकारी के लिए जुड़े रहें The news15 के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जाते-जाते इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।